तो सीटिंग कंफर्ट तो आपको ज़ाहिर सी बात है कि मतलब बुलेट में अच्छा लगेगी और इसमें तो आर वन फाइव में तो सीटिंग कंफर्ट एग्रेसिव आपको लगेगी, जो एग्रेसिव फील देगी, जो मतलब बड़ा है, तीन सौ एम एम की कुछ है। और इसकी जो टू सेवेंटी एम एम की डिस्क आपको मिलती है और इसका मतलब बाय ब्रेक का है, जो क्लिपर है, और इसका भी बाय ब्रेक का है। Silencer start.
Two souls colliding. We shared the pieces of ourselves. It's perfect.
Welcome back to my channel guys, welcome back to my video. तो आज हम आप लोग के सामने लेके आए हैं जो कि मतलब अलग ही लेवल का है, साढ़े तीन सौ सीसी और एक सौ पचपन सीसी का। आज मैं कंपेरिजन वीडियो आप लोग के सामने आया हूँ, जो कि मतलब आदमी क्यों लेता है इसको, मतलब जो पब्लिक लोग है बुलेट क्यों लेते हैं और आर वन फाइव क्यों लेते हैं, मैं बताना चाहता हूँ। बताना क्या मतलब जो मुझे लगती है कि परचेस खरीदते वही वही बताना चाहता हूँ। तो आप इधर देख लीजिए, दोनों बाइक इधर खड़ी है, दोनों की दोनों बी एस सिक्स है, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू मॉडल, दो हज़ार बाईस मॉडल है दोनों की दोनों, और दोनों ये मेट फिनिश में है। तो मैं बुलेट की ओर से सबसे पहले मैं इसका फ्रंट से बात करता हूँ। इसका फ्रंट देखिए आप, काफ़ी अच्छा जो मतलब जनरेशन आते हैं उसी, इस बार थोड़ी सी मतलब चेंज की गई है। और इसका मैं वी फोर का दिखाता हूँ। इसका तो मतलब इस बार जो वी फोर है इसका तो मतलब चेंज हुआ है, और जो वर्जन थ्री थी उसमें तो अलग थी, और इसमें काफ़ी अट्रैक्टिव लुक है पहले से। और इसका वाइज़र भी काफ़ी आर वन एम जैसी है पूरा जो आती है यहाँ पे, मतलब टैंक में भी जो। और इसका आप टैंक देख सकते हैं, इसका भी मतलब बदलाव हुई है और मीटर में भी बदलाव हुई है, आप देख सकते हैं। और इसका डिस्प्ले भी मतलब वर्जन थ्री में अलग था, इसमें अलग है। तो मैं इधर से फिर बैक से आता हूँ, आपको दिखाता हूँ। और बैक से आप देखिए दोनों बाइक की, ये तो आर वन फाइव तो एरोडायनेमिक है, और ये तो आपको पता ही है बुलेट किस कैटेगरी में आती है। ये साढ़े तीन सौ सी सी की है, और इसकी माइलेज की बात करें तो इसकी मतलब तीस से पैंतीस के बीच में दे देती है, और इसकी माइलेज की बात करें तो ये तो फोर्टी अबव ही देती है। तो दोनों की सीसी में मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। और ये तो आपको पता है कि पूरी लोहा से बनती हो पूरी, और ये फाइबर बॉडी है जो आपने बहुत पहले टिकटॉक में देखा होगा कि मतलब बच्चे चलाते हैं प्लास्टिक, हम तो चलाते हैं लोहा। बताना चाहता बुलेट कौन लेते हैं जो मतलब टोरा दिखाने के लेते हैं, मतलब इसका अलग ही लेवल है। मतलब अभी किक आती थी, अब तो किक भी नहीं आती अब बी एस सिक्स में आप देख सकते हैं, बस खाली सेल्फ है, और सेल्फ अब इस तरीके का देती है। और इसमें मतलब जो लाइट है वो तो मतलब पहले ऑन ऑफ करने की देती थी, अब देते भी नहीं है।
और मतलब इसमें कुछ अलग ही बनाया गया है, मतलब आगे से इसका अच्छा लुक है, लेकिन जो पीछे से लुक है वो मुझे इससे पहले वाली जो जनरेशन थी उसी की अच्छी लगती है। बट आपकी सबकी अपनी अपनी चॉइस, मतलब इसमें वाइब्रेशन बहुत कम है। और मैं इसकी बात करना चाहता हूँ, इसमें तो जब से वर्जन थ्री लॉन्च हुई है तब से पूरा मार्केट फाड़ दी है। तो इसका तो मतलब आप पिकअप जानते ही हैं, ये तो मतलब वी वी ए फंक्शनल है, वेरिएबल वेल्व ऑप्शन आप देख सकते हैं। और इसमें मतलब ये वाला चेंज हुई है, ठीक है। और डबल चैनल ए बी एस तो मिलती भी थी, पर अभी तो ट्रैक्शन कंट्रोल भी आपको मिलती है इसमें। और मैं सीटिंग कंफर्ट की बात करता हूँ तो सीटिंग कंफर्ट तो आपको ज़ाहिर सी बात है कि मतलब बुलेट में अच्छा लगेगी, और इसमें तो आर वन फाइव में तो सीटिंग कंफर्ट एग्रेसिव आपको लगेगी, जो एग्रेसिव फील देगी, जो मतलब रोड वाला परजेंस इसमें भी देगी, बट इस ये मतलब टॉप स्पीड के लिए नहीं है, ये वन ट्वेंटी के आसपास जाएगी, उससे ज़्यादा तो नहीं। और ये तो आपको वन फिफ्टी के आसपास टच करेगी टॉप स्पीड, ठीक है। तो मतलब ये कंपेरिजन वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि इसका तो मतलब कोई नहीं है, मतलब इसलिए। और आपको मैं देखिए, अगर फैमिली के लिए लेना चाहते हैं तो आप ये गाड़ी ले सकते हैं, ठीक है, बुलेट फैमिली उमली के लिए। और आपको अकेले में घूमनी है अपने गर्लफ्रेंड के साथ तो आप ये बाइक की ओर जा सकते हैं, मतलब कॉलेज वॉलेज में ये भी बाइक से कॉलेज जा सकते हैं। बस अभी थोड़ा सा ज़्यादा वाइजर वाला बाइक का, ये सब बाइक का थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव है कॉलेज वॉलेज में, मतलब ये बाइक भी सही है फैमिली उमली के लिए। और मैं इसका आगे डिस्क की बात करता हूँ, आप इसका डिस्क देख सकते हैं, काफ़ी बड़ा है, तीन सौ एम एम की कुछ है। और इसकी जो टू सेवेंटी एम एम की डिस्क आपको मिलती है, और इसका मतलब बाय ब्रेक है जो क्लिपर है, और इसका भी बाय ब्रेक है, मतलब दोनों में काफ़ी अच्छी है, मतलब ब्रेकिंग के नाम से। और दोनों गाड़ी आपको तो दिखा दिए मैट फिनिश में है। तो देखिए आपके पास मतलब पैसा रहेगी मतलब अढ़ाई लाख तो आप ले सकते हैं बुलेट, अगर उससे कम बजट में आपको ये मिल जाएगी। लेकिन आपको एग्रेसिव वाला बाइक चाहिए, थोड़ा भगाने के लिए चाहिए तो आप आर वन फाइव की तरफ जा सकते हैं। अगर आपको टोरा वाला गाड़ी चाहिए तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं, बुलेट की तरफ। बस और इसमें कुछ नहीं है, बस मतलब टोरा गाड़ी है और चलाने में अलग ही कंफर्टेबल फील आती है। अभी पूरी वाइब्रेशन कम कम कर दी गई है। और इसमें टायर भी अब चौड़ा आने लगी, पहले उतना नहीं आती थी। तो क्लासिक थ्री फिफ्टी में आती थी और इसमें तो शुरू से ही आती है। और जब से वर्जन थ्री आई तब से वन फोर्टी सेक्शन की टायर कर दी गई, पहले तो वन थर्टी था जो वर्जन टू में था। तो बस आज के लिए इतना ही। और दोनों बाइक का आपको कंपैरिजन वीडियो दे दिए हैं, आप दोनों में जिसका चॉइस लगे आप वो ख़रीद सकते हैं, ठीक है। जो मुझे अच्छी लगी वो तो आपको बता दिए।
Two souls collided.